बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to another video about Bitcoin. BTC इस टाइम पे 69,309 डॉलर्स पे ट्रेड कर रहा है। डबल बॉटम बनाया, मार्केट ऊपर गई है। कल जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था उस टाइम पे मार्केट ऊपर जा रही थी और आप लोगों को मैंने बताया था कि six seventy one thousand five hundred, six hundred, seven hundred के करीब जाकर रिजेक्शन होगी। अगर ये डेली कैंडल को ब्रेक नहीं करता तो मार्केट नीचे आ जाएगी, ब्रेक कर देता है तो ऊपर चली जाएगी। और एग्जैक्टली मार्केट ने 71,560 से जाकर रिजेक्शन ली है। इस लेवल से, ये जो हमारे पास रिजेक्शन थी, इस लेवल से रिजेक्शन लेके मार्केट फ़ौरन गिर गई है। और मार्केट ने क्या किया है, यहाँ से जब लॉन्ग हो चुकी, इधर से मार्केट अप साइड पे गई है, नीचे से बेस बना के सपोर्ट लेके मार्केट यहाँ से अप साइड पे गई है। ये वाला जो लास्ट आपका लेवल था, जो लो था, इसको ब्रेक कर दिया बुलिश कैंडल के साथ। तो ऑफकोर्स हर बंदा इस चीज़ को लेके लॉन्ग हो गया कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा रही है। लेकिन उसके बाद मार्केट नीचे गिर गई और मार्केट ने लिक्विडिटी स्वीप की, यहाँ से लिक्विडिटी हंट की इस कैंडल के नीचे, यहाँ पे आके जितने भी नीचे लोगों के लिक्विडेशन पड़ी हुई थी या स्टॉप लॉस पड़े हुए थे, वो सब के सब स्टॉप लॉस हंट कर लिए। अब मार्केट यहाँ पे मौजूद है। अब मार्केट अभी भी स्टिल हमारे पास जो 0.5, 0.618 का लेवल है, जो कि फिबोनाची लेवल है, इस लेवल के अंदर ही मार्केट मौजूद है। यहाँ पर ही अभी भी स्टिल मार्केट मौजूद है। BTC की जो डोमिनेंस है, BTC की डोमिनेंस फिल वक्त अभी भी अपसाइड पे जा रही है, 60.37% पे जा चुकी है, जो कि डेली बेसिस पे बढ़ रही है। ये हमारे पास मार्जिन, ये जो मैंने मार्क किया हुआ है एरिया, इस एरिया में ही जाके हमारे पास रिजेक्शन होगी। Sixty one thousand, sixty one point sixty के करीब, 70 के करीब, 62%, 62.80, 63% यहाँ तक, यानी 2-3% मजीद मार्केट ऊपर जा सकती है, पोटेंशियल है। और उसके बाद मार्केट यहाँ से जाके फिर उसके बाद नीचे गिरेगी डोमिनेंस BTC की। यूएसडीटी, यूएसडीटी की अगर डोमिनेंस देखते हैं तो यूएसडीटी की डोमिनेंस जो है वो बढ़ रही है मजीद दोबारा। ये जो हमारा चैनल है, इस चैनल को जिसने ब्रेक डाउन दिया था, ब्रेक डाउन देने के बाद वापस USDT dominance daily time frame पे दोबारा इसी को रीटेस्ट कर रही है, इस लाइन को। यहाँ से रिजेक्ट हो जाती है। इधर से आपको डेथ क्रॉस भी दिखाई देने लग गया है कि डेथ क्रॉस होने लगा है, सारी चेंजिंग होने लगी है। यहाँ पर जो आपके इंडिकेटर्स हैं, सिंपल मूविंग एवरेज है, ये यहाँ से डेथ क्रॉस देने लगी है। डेथ क्रॉस होता है यहाँ से मार्केट, ये जो यूएसडीटी डोमिनेंस है थोड़ा सा ऊपर जाके फिर से फेक आउट दे के नीचे गिर जाएगा, मार्केट्स ऊपर जाने लग जाएंगी। अब आगे आप लोगों को पता है कि इलेक्शन का टाइम आ रहा है। फॉरेक्स फैक्ट्री पे अगर आप आके देखते हैं तो आपके पास 5 नवंबर इलेक्शन डे होगा। उस दिन मार्केट में क्या बिहेवियर होगा आप लोगों को मैं पहले बता चुका हूँ, परसों ही मैंने बता दिया था। ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है, कांग्रेशनल इलेक्शंस। मैंने 2 दिन पहले आप लोगों को बता दिया था कि न्यूज़ के टाइम, ये जो आपका इलेक्शन होगा, इलेक्शन के टाइम पे मार्केट एक अच्छा पंप भी दे सकती है, एक अच्छा क्रैश भी दे सकती है, डंप भी हो सकता है। चार पाँच हज़ार सात हज़ार डॉलर का sixty six thousand, sixty five thousand पे मार्केट आ सकती है।
यहाँ तक भी मार्केट नीचे आ सकती है, चांसेस हैं, क्योंकि ये सेल द न्यूज़ इवेंट हो सकता है। सेल द न्यूज़ इवेंट इस वजह से हो सकता है क्योंकि सेंटीमेंट ये बने हुए हैं इस टाइम पे, लोगों के सेंटीमेंट ये बने हुए हैं, या साइकोलॉजी ये है कि मार्केट में लोग लॉन्ग हो रहे हैं। रीज़न क्या है? डोनाल्ड ट्रंप को आप देख रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक लीड में जा रहा है। जब डोनाल्ड ट्रंप लीड में जा रहा है, हर बंदे की सोच ये है कि डोनाल्ड ट्रंप अगर विन करता है तो btc पंप होगा। लेकिन btc पंप के टाइम पे ये जो आपको न्यूज़ मिलेगी, ये जो एजुकेशनल, ये जिस दिन आप लोगों को इलेक्शन की न्यूज़ मिलेगी और इलेक्शन डे होगा, उस दिन रिएक्शन मार्केट में और होगा, इलेक्शन गुजरने के बाद रिस्पॉन्स मार्केट में और होगा। रिस्पॉन्स और रिएक्शन, मैं चीज़ें हमेशा आप लोगों को ये क्लियर करता हूँ कि रिस्पॉन्स और रिएक्शन दोनों चीज़ों में फ़र्क होता है। हम इंशाअल्लाह ताला बफज़ल खुदा प्रीमियम कोर्स जो कि ज़ीरो डॉलर कोर्स होगा, ज़ीरो डॉलर कोर्स इस सेंस में होगा कि जो आप फीस पे करेंगे वो फीस आपको वापस ट्रेड करवा के रिकवर करवाई जाएगी। कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी जिस पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लिमिटेड सीट्स होंगी, first come first serve basis पे होगा इंशाअल्लाह ताला। वीडियो लगा दी जाएगी जिसमें आपको मुकम्मल तरीका कार समझा दिया जाएगा, कोर्स आप किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं, क्लासेस का आगाज़ कब होगा, फीस कब तक सबमिट करवानी है, जनरल रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी। इंशाअल्लाह ताला बफज़ल खुदा एज सून एज पॉसिबल हम सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं शेयर कर दूंगा, जिसमें हर एक चीज़ बता दी जाएगी आपको। कोर्स की प्रॉपर आउटलाइन आप लोगों को दे दी जाएगी कि हम क्या क्या चीज़ सिखाएंगे। हर कॉन्सेप्ट की अलग फीस नहीं होगी, बल्कि एक फीस में आपको जीरो टू हीरो तक का कोर्स आपको करवाया जाएगा इंशाअल्लाह ताला, क्रिप्टो ट्रेडिंग से रिलेटेड, फॉरेक्स ट्रेडिंग से रिलेटेड, और स्पॉट में करना चाहें, फ्यूचर्स में करना चाहें, of course depends on you. आप लोगों को हर कॉन्सेप्ट क्लियर करवाया जाएगा बेसिक से लेकर एक्सेप्शनल तक। Zero three zero one five double four seven double two one हमारा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप लोग हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें आप लोगों को सिग्नल्स चाहिए तो मोस्ट वेलकम, आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अभी हम कुछ न्यूज़ देखेंगे, उसके बाद हम मार्केट में आके देखते हैं। MicroStrategy moves Bitcoin post revealing its BTC treasury plans. MicroStrategy moved 1.652k Bitcoin to an anonymous wallet in the past day. Analysis company makes prediction for Bitcoin after US election even if Donald Trump wins. मैं आप लोगों को हमेशा ये बात पहले से ही करता हूं कि जब भी कोई एक बुलिश न्यूज़ होती है उस पर रिएक्शन बेरिश रहता है, और अगर बेरिश न्यूज़ होती है तो उस पर रिएक्शन बुलिश होता है, रिस्पॉन्स बेरिश होता है, लोगों को ट्रैप किया जाता है। The US unemployment rate remained steady at 4.1% and market expectations for a 25 basis point rate cut in November rose to a 96.4% probability. यानी नवंबर में 7 नवंबर को, 8 नवंबर को 25 बेसिस पॉइंट रेट कट होगा। इलेक्शन के टाइम पे क्या सोचा जा रहा है?
With Vice President Kamala Harris holding 43% और डोनाल्ड ट्रंप कहां पे है? डोनाल्ड ट्रंप 47%, 47% पे डोनाल्ड ट्रंप की जो फेवर है वो fifty seven, sorry, 57% and 43% Kamala Harris. The firm predicts that regardless of the outcome of the election, the market could witness a sell the news reaction. अब यहां पर भी रिएक्शन का वर्ड यूज किया गया, मैं रिस्पॉन्स की बात करता हूं, रिएक्शन की बात करता हूं। मार्केट में रिएक्शन होता है उसी टाइम पे जब न्यूज आती है, रिस्पॉन्स होता है जब न्यूज थोड़ी ठंडी पड़ जाती है। Similar to that observed during the Nashville Bitcoin conference. Bitcoin की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उस टाइम पर भी रिएक्शन और था, रिस्पॉन्स और हुआ, और सेल द न्यूज इवेंट रहा। सेल द न्यूज इवेंट क्या होता है कि न्यूज बुलिश आई है, मार्केट में सेलिंग हो गई है, वो है रिएक्शन, क्योंकि लोग सोच के बैठे हुए हैं कि मार्केट ने अप जाना है, हर बंदा लॉन्ग करेगा, मार्केट नीचे गिर जाएगी। रिस्पॉन्स क्या होगा, जब मार्केट नीचे गिरेगी लोग शॉर्ट की पोजीशंस ओपन कर लेंगे, 24 घंटे या 48 घंटे गुजरने के बाद मार्केट वहां से अचानक से पंप करना शुरू कर देगी, तो ऑफ कोर्स जितने भी लोग होंगे वो सारे लिक्विडेट हो जाएंगे। ये होता है रिएक्शन और रिस्पॉन्स का फर्क। MicroStrategy Bitcoin success principles revealed by founder Michael Saylor. The MicroStrategy wallet transferred 1652 BTC to a new wallet 6 hours ago. MicroStrategy currently holds 2,52,220 bitcoins, जो कि 17.56 बिलियन डॉलर्स मालियत के हैं, with an average buying price of $39,266 and unrealized profit of 7.65 billion dollars. इनकी एवरेज बाइंग क्या आ रही है? एवरेज बाइंग आ रही है $39,000. 17.56 बिलियन डॉलर्स की होल्डिंग इस टाइम पे माइक्रो स्ट्रेटजी की मौजूद है, जिसके ऊपर प्रॉफिट है 7.65 बिलियन डॉलर्स का, यानी 10 बिलियन डॉलर्स की बाइंग है, 7.65 बिलियन डॉलर्स प्रॉफिट चल रहा है। And MicroStrategy plans to raise 42 billion dollars to buy more bitcoin. इस टाइम पे वो और bitcoin बाय करने के लिए 42 बिलियन डॉलर का फंड रेज कर रहे हैं कि हमने मजीद btc की बाइंग करनी है। Bitcoin dominance hit new heights. Will it challenge historic resistance levels? Bitcoin dominance tops 57.68%, showing resilience as altcoins struggle to compete. Investors eye a potential 71% resistance test. Possibly, ये जो BTC की डोमिनेंस है 71% पे, ये जो 71% पे रिजेक्शन है, पॉसिबली है कि 71% रेसिस्टेंस जो है वो भी टेस्ट कर सकती market. Since 2022, Bitcoin's dominance has surged with a stable trend line, now reaching 60.12%. Confidence in Bitcoin remains strong. Rising Bitcoin dominance signals a bullish trend, breaking past key levels and hinting at new highs as altcoin lose ground.
क्योंकि BTC की डोमिनेंस बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, इस वजह से ऑल्ट कॉइन सारे रुके हुए हैं। लेकिन BTC की डोमिनेंस जैसे ही गिरेगी, जो कि नवंबर में ही गिर सकती है, दिसंबर हो सकता है, नवंबर की 19-20 तारीख के बाद, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ऑल्ट्स में रैली बहुत जल्द आने वाली है। जहां पर सात महीने पहले सब्र कर लिया, वहां पर महीना और लग जाएगा। लेकिन BTC की डोमिनेंस जैसे ही गिरेगी, ऑल्ट कॉइन्स आपके पंप करना शुरू कर देंगे। यहाँ पर आ जाते हैं BTC हाविंग प्रोसीजर। ये आपका जो प्रोग्रेस है BTC हाविंग प्रोग्रेस, ये आपका ऑलमोस्ट ये जो ग्रीन जोन है ये कंप्लीट हो चुका है, 13.59%। यहाँ पर भी 13.59% था, ये भी 1359%, 1359%, 1359% और ये भी 13.59% पोस्ट हाविंग ये प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट हो चुका है, जो प्रोग्रेस होती है। अगर आप बबल्स में आते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, सारे के सारे ऑलमोस्ट रेड हैं। वीकली टाइम फ्रेम पे आते हैं, यहाँ पर भी मोस्टली नीचे गिरे हुए हैं कॉइन्स। कुछ कॉइन्स हैं, डॉज है, हेक्स है, ओएम है, रे है, र्यून, एम के आर, जिन्होंने अच्छा बुलिश वेव दी, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे सारे रेड हैं। सबसे ज़्यादा पॉपकैट है, म्यू है, ओपी है, पाइथ है, बीम, ईना, I am x, सुई, हेक्स, एवेक्स, ये सारे के सारे कॉइन्स नीचे आए हुए हैं। लेकिन जो 11 11 15 15 परसेंट नीचे आए हुए हैं, यही कॉइन्स आपको 40 50 परसेंट 60 परसेंट पंप भी देते हुए दिखाई देंगे। ये चीज़ आज लिख लें, मार्क माई वर्ड्स। नेक्स्ट आ जाएं यहाँ पर, नवंबर का महीना 1.06% नेगेटिव है। मैंने आप लोगों को कल ही बता दिया था कि नवंबर का महीना स्टार्ट वाला जो पहला हफ्ता होगा या पहले 10 दिन होंगे, ये आप लोगों को रेड दिखाई देगा, उसके बाद आगे इंशाअल्लाह ताला ये ग्रीन हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट हम आ जाते हैं फियर एंड ग्रीड इंडेक्स पे। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स 72 पे है। फियर ग्रीड बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है ग्रीड। और अगर आप देखते हैं R S I heat map, तो R S I heat map आपको दिखा रहा है कि सारे कॉइन्स ऑलमोस्ट नीचे आए पड़े हैं, वीकर जोन में आ चुके हैं, कुछ न्यूट्रल में पड़े हुए हैं। BTC भी नीचे आ रहा है, BTC की डोमिनेंस ओवरबॉट हो चुकी है बहुत ज़्यादा और पॉसिबली ये गिर जाएगी, बहुत जल्द गिर जाएगी। वीकली टाइम फ्रेम पे 76 पे है, 24 आवर्स टाइम फ्रेम पे 72 पे है, 73, 66, 65, 15 मिनट में भी 67 पे। ट्वेल्व ट्वेंटी फोर आवर्स देखते हैं तो 24 आवर्स के टाइम फ्रेम पे भी BTC डोमिनेंस अप है, बाकी सारे के सारे कॉइन्स नीचे हैं, वीकर जोन में या न्यूट्रल में पड़े हैं या ओवरसोल्ड में पड़े हुए हैं। हीट मैप देखते हैं तो लास्ट 24 आवर्स में लिक्विडेशन लॉन्ग वालों की, पहले आप लोगों ने देखी थी कल वाली वीडियो में, लॉन्ग की लिक्विडेशन कम थी, सिर्फ दो डॉलर, दो मिलियन डॉलर्स, और शॉर्ट की लिक्विडेशन ज़्यादा थी। अब क्या हुआ है, अब 24 आवर्स में लॉन्ग्स लिक्विडेट हो गए 148 मिलियन डॉलर्स। रीज़न क्या है, जो BTC ने ये पंप लिया था, यहाँ से शॉर्ट्स को लिक्विडेट कर दिया, यहाँ से लॉन्ग्स को लिक्विडेट कर दिया, दोनों साइड का पैसा मार्केट ने खा लिया, जो कि मार्केट का काम है, मार्केट ने पैसा खाना होता है। लिक्विडिटी हीट मैप देखते हैं, अपर साइड पे लिक्विडेशन पड़ी हुई है 70,400 के करीब, अभी जो करीब तरीन लिक्विडेशन पड़ी है, करीब तरीन लिक्विडेशन 24 आवर्स के टाइम फ्रेम पे अपर साइड पे 70,400 और 70,400 की एक विक लग सकती है। 48 आवर्स में आते हैं तो भी नीचे लिक्विडेशन पड़ी हुई है 68,700 पे।
वीकली टाइम फ्रेम पे आते हैं, कैंडल जो आपकी है ये एक घंटे की है, चार घंटे की हो जाती है यहाँ पर आके। नीचे लिक्विडेशंस पड़ी हैं सिक्सटी सिक्स थाउजेंड तक, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड तक। और ये होप सो कि ये जो होगा ये सेल द न्यूज़ इवेंट होगा आपका इलेक्शन वाला, और तब ये लिक्विडेशंस उठाई जाएंगी, ये लिक्विडेशंस तब उठाई जाएंगी पॉसिबली। मैं आपको जस्ट पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूँ। अब हम आ जाते हैं btc पे, और डोमिनेंस मैंने आप लोगों को बता दी, btc की डोमिनेंस बढ़ रही है, यूएसडीटी की डोमिनेंस बढ़ रही है, तो ऑफकोर्स जब यूएसडीटी की डोमिनेंस बढ़ रही है तो btc की प्राइस नीचे आ रही है। अब हमारे पास ये अगेन सपोर्ट है, ये वाला जो जोन है ये सपोर्ट है btc में, जो मैंने आप लोगों को 60, ये जो 0.5 और 0.618 का लेवल दिया हुआ है, ये हमारे पास सपोर्ट है। फोर आवर्स के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं। फोर आवर्स का टाइम फ्रेम है, फोर आवर्स के टाइम फ्रेम पे btc की प्राइस जो इस टाइम पे ये बिल्कुल बेस पे पड़ी है यहाँ पर, और यही जोन है हमारे पास जो स्ट्रॉन्ग जोन है, जिस जोन से मार्केट की बाइंग हो सकती है, लेकिन इससे नीचे एक विक आ सकती है। ऑफ कोर्स मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में बता दिया था, यहाँ पर अगर मार्केट होल्ड नहीं कर पाती, जैसे यहाँ पर विक लगा के नीचे आई है, लिक्विडेशन उठा ली हैं, सेम इसी तरह से नीचे आके 65,000 के नीचे से भी मार्केट लिक्विडेशन उठा सकती है। डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं, वन डे के टाइम फ्रेम पे कल के दिन में मार्केट ऊपर गई है। जब मैंने कल वीडियो रिकॉर्ड की थी उस टाइम पे मार्केट जा रही थी और ये वाला लेवल मैंने आप लोगों को मार्क करवाया था, यहाँ से रिजेक्शन होगी, रिजेक्शन होके मार्केट नीचे आ गई। आज के दिन में फिर मार्केट नीचे आ रही है और इस डेली कैंडल के नीचे 68,700 के नीचे जाके लिक्विडेशन ये उठा सकती है, लेकिन इसी जोन के अंदर पड़ी है। डेली टाइम फ्रेम पे ये गैप में पड़ी हुई है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट का जो गोल्डन पॉकेट है उसके अंदर पड़ी हुई है। यहाँ पे अभी मार्केट बिल्कुल साइडवेज है, कल की वॉलेटिलिटी के बाद मार्केट बिल्कुल साइडवेज है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखते हैं, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पर आपको ये मार्केट कुछ साइडवेज यहाँ पर दिखाई देती हुई नजर आ रही थी। और अभी मार्केट यहाँ पर अगर नीचे आती है, सपोर्ट लेवल होगा हमारे पास sixty nine thousand thirty five dollars का, sixty nine thousand thirty five dollars का। देन उसके बाद नेक्स्ट मूवमेंट का आइडिया होगा कि btc का नेक्स्ट मूव क्या होता है। ये कुछ अपडेट है btc की, जो भी नेक्स्ट अपडेट होगी इंशाअल्लाह ताला वो आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। मजीद अपडेट्स के लिए आप लोग हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ये वाला जो लेवल है 68,700 का, 68,300, 400 का, अगर इसको ब्रेक कर देती है डाउन साइड पे 68,200 के नीचे क्लोजिंग हो जाती है, देन आपके पास 67,500 का लेवल होगा, 66,800 का लेवल होगा और फिर 65,700 का लेवल होगा। ये लेवल्स होंगे। अपर साइड पे जाने के लिए इस एरिया को 71,300 को ब्रेक करना ज़रूरी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। खुदा हाफिज़।